Hi friends, math it must be maths by Amiya. Welcome again to the world of maths by Amiya. तो आज आपके सामने क्या है, फ्यूचरिस्टिक अलजेब्रा। फ्यूचरिस्टिक का मतलब क्या है, जो क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, एग्जाम में आगे आना चाहिए, ये उसी कॉन्सेप्ट पे बेस एक क्वेश्चन है जो बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट को मैंने यूज करके इस क्वेश्चन को क्रिएट किया है। मैं चाहता हूं कि वीडियो को करो पॉज और इस बेसिक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन को ट्राई करो, क्वेश्चन को सॉल्व करने का, एग्जाम में भी और एग्जाम के पहले भी। तो I hope आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने के इनफाइनाइट मेथड है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो बेसिक मेथड कौन सा है जिसको मैंने यूज किया है और इस टाइप के क्वेश्चन अगर एग्जाम में दिखे तो कैसे सॉल्व करना चाहिए। तो चलिए चलते हैं सॉल्यूशन की तरफ। ओके, आपको सारी इन्फॉर्मेशन तो पता ही होगी कि 500 बेस्ट क्वेश्चन का एक सीरीज आने वाला है, कहाँ, यूट्यूब पे ही। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो एजुकेशन आपका आईडी है, ये आपके टेलीग्राम पे भी है, ये फेसबुक पे भी है, इंस्टा पे भी है, ट्विटर पे भी है। तो आप हर एक जगह जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। कम से कम दो जगह, which one is YouTube and Insta को तो ज्वाइन कर ही लो। और ये जो आपका है एमबीए एजुकेशन, एक टेलीग्राम का न्यू चैनल है जिसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उस पर भी बहुत एक्टिविटी जब स्टार्ट होने वाली है CAT 2020 के लिए। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। तो पहली बार क्वेश्चन देख के लगता है कि बहुत पेचीदा क्वेश्चन है, कैसे बनेगा नहीं बनेगा, लेकिन जब आप क्वेश्चन को दोबारा देखते हो तो आपको समझ में आता है कि ये क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चन है something plus one upon something का वैल्यू। तो बस इतना ही है। जब भी अगर आपके पास वन अपॉन समथिंग कुछ अगर इस टाइप का क्वेश्चन होता है अलजेब्रा का, तो इसको हम लोग बोलते हैं कंडीशनल अलजेब्रा, और जिसको ट्राई करते हैं हम लोग इस दोनों को सेम करने का। If denominator becomes numerator तो we know a plus one by a के बहुत सारे कंडीशंस हमें पता है, तो हम लोग इसको सॉल्व करना चाहते हैं। और हमें ये पता है कि we can not work on the denominator. Boss, denominator के साथ खेलना बड़ा मुश्किल होता है, न्यूमरेटर में तो कुछ प्लस माइनस हम लोग कर सकते हैं। तो सब कुछ डिपेंड करता है आपके डिनोमिनेटर के साथ। डिनोमिनेटर में जो होगा उसी वैल्यू को न्यूमरेटर में हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे एंड क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। इतना ही याद रखिएगा। सो कॉन्सेप्ट बड़ा सिंपल है। कॉन्सेप्ट क्या है, अगर आपके पास वन प्लस और यहाँ पे भी वेरिएबल, यहाँ वेरिएबल हो, तो हम लोग दोनों वेरिएबल को करते हैं इक्वल। तो आइए इस क्वेश्चन को करते हैं सॉल्व। तो सबसे पहले तो हमें डिनोमिनेटर में काम करना होगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ x x क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ये आपका क्या हो जाएगा टू एक्स और x क्या हो जाएगा three x, plus one one क्या हो जाएगा टू, यहां क्या दिखेगा minus x and minus minus plus one. तो ये आपका जो दिखेगा ये दिखेगा x square plus two x plus three. Denominator आपका यही है। तो आइए हम डिनोमिनेटर को नोट करते हैं। This one is one upon x square plus two x plus three, और यही मेरे को न्यूमरेटर में भी चाहिए, ये ऊपर में भी चाहिए। अगर आप इसको देखिएगा गौर से तो ये लिखा हुआ है x square plus two x plus one. Boss मुझको चाहिए x square plus two x plus three, यहाँ प्लस वन है तो ऐसा करते हैं टू इधर भी ऐड करते हैं, टू इधर भी ऐड करते हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा x square plus two x plus three, क्योंकि आपने इसमें टू ऐड कर दिया है, इक्वल टू क्या हो जाएगा टू, क्योंकि आपने इसमें टू ऐड कर दिया है। तो यही कॉन्सेप्ट है। आपको ये बात तो पता है a plus one by a का वैल्यू अगर टू होता है तो it is easily visible a का वैल्यू वन होता है।
या आप क्वाड्रेटिक बना के सॉल्व कर दीजिए, आपको दिख जाता है। ऐसे बेसिक कंडीशनल अलजेब्रा का पहला रूल है a plus one by a if equal to two then a equal to one. तो मैं यहां से बोल सकता हूं x square plus two x plus three का जो वैल्यू होगा वो होगा वन, मुझको पता है। यहां से मैं लिख सकता हूं x square plus two x का वैल्यू क्या होगा, माइनस टू, अगर ये इधर आएगा तो। और क्वेश्चन आपके पास क्या पूछा हुआ है, क्वेश्चन पूछा हुआ है कि let's have four x square plus eight x is equal to what, minus eight. इसमें मुझे फोर मल्टीप्लाई करना है, that is four x square plus eight x minus eight है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, this is equal to four x square plus eight x minus eight plus five equal to three with minus sign. हमारा यही आंसर होगा। तो जो क्वेश्चन देखने में पहले बहुत ज्यादा पेचीदा लग रहा था, अगर आपको उसके स्टेप्स पता है, वो दिखता कैसे है ये पता है, और आपको पता है कि अटैकिंग पॉइंट क्या है, सो अटैकिंग पॉइंट इस सारे क्वेश्चंस का डिनोमीटर होता है, तो हम बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको अपने क्वेश्चन का अटैकिंग पॉइंट समझ में आ गया, अगर अपने क्वेश्चन का ये समझ में आ गया कि वो कैसे दिखता है, कैसे स्टार्ट करना है, तो आप क्वेश्चन को बहुत इजीली कर सकते हो। इसी को टारगेट करके हम लोग बहुत कुछ लाने चाहते हैं यूट्यूब पे जो आएगा, और बहुत सारे कोर्सेज भी लेके आएंगे जो बहुत अफोर्डेबल प्राइस में होंगी, जिसको आप अपना बेस्ट दे सकते हो। तो मैं आपसे चाहता हूं कि आपने अगर टेलीग्राम और फेसबुक को ज्वाइन नहीं किया है, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, तो गो ज्वाइन। बहुत लर्निंग आपके पास आने वाली है और जो बहुत कम TIME में आएगी, बिना एनी TIME बर्बाद किए हुए। मैं आपसे बोलना चाहता हूं, आप दो अपना बेस्ट, हम देते हैं अपना best, and let's crack the examination. Myself Amiya, God bless you, happy learning and bye bye.